Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग november 2021 के महत्वपूर्ण current affairs के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं november माह के महत्वपूर्ण दिवस के बारे में जो हमारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पहला आपका है विश्व निमोनिया दिवस। ये कब मनाया जाता है? तो ये होता है आपका 12 november को विश्व निमोनिया दिवस मनाया जाता है। और ये वाला आपको जरूर याद रखना है क्योंकि ये भारत सरकार के द्वारा पहली बार प्रारंभ किया गया है इस वर्ष। कौन सा है ये? जनजातीय गौरव दिवस, जो कि 15 november को स्टार्ट किया गया। जनजातीय गौरव दिवस प्रथम बार स्टार्ट किया गया भारत सरकार के द्वारा। विश्व दर्शन दिवस या फिर वर्ल्ड फिलासफी डे कब होता है? तो ये होता है आपका 18 november को। विश्व शौचालय दिवस कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इसको आप याद रखेंगे 19 november को। और इस बार की इसकी थीम क्या थी? तो थीम थी इसकी शौचालयों का महत्व, वैल्यूएटिंग टॉयलेट्स, ठीक है। विश्व मत्स्य दिवस या फिर वर्ल्ड फिशरीज डे कब होता है? तो ये होता है आपका 21 november को वर्ल्ड फिशरीज डे होता है। विश्व टेलीविज़न दिवस अगर आपसे पूछ लिया जाए तो विश्व टेलीविज़न दिवस होता है आपका 21 november को। और गुरु तेग बहादुर शहादत दिवस अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ये आपका कब होगा? ये होगा आपका 24 november को, ठीक है। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस आप सब जानते हैं, वर्गीस कुरियन, ठीक है। तो राष्ट्रीय दुग्ध दिवस जो है आपका कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 26 november को। और संविधान दिवस, संविधान जो है आपका इस दिन आपका बन के तैयार हुआ था, ठीक है। तो ये 26 november को होता है आपका भारतीय संविधान दिवस, ठीक है। अब देखते हैं महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। तो पहला पॉइंट क्या है? पहला है आपका केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने जो है कहाँ पे श्रीनगर जम्मू कश्मीर में पहली बार क्या एप्पल फेस्टिवल का आयोजन किया गया। तो याद रखेंगे आप लोग, एप्पल फेस्टिवल का सबसे पहली बार आयोजन कहाँ पे किया गया? तो वो किया गया श्रीनगर जम्मू और कश्मीर में। रेलवे में धोखाधड़ी को कम करने के लिए आईआरसीटीसी ने किसके साथ साझेदारी की? तो उसने की है ट्रू कॉलर के साथ साझेदारी, क्योंकि जो है लोग फेक जो है आईआरसीटीसी की आईडी बना के कॉल करके लोगों को धोखा देते थे, इस वजह से ट्रू कॉलर के साथ साझेदारी किसने की? आईआरसीटीसी ने। पॉइंट नंबर थ्री है आपका केंद्रीय सहकारिता मंत्री। अभी नया नया सहकारिता मंत्रालय बनाया गया था, आप सबको पता है, जुलाई माह में, और उसके पहले मंत्री बनाए गए थे अमित शाह। तो इन्होंने अमूल के पचहत्तरवें स्थापना वर्ष का जन्म जश्न मनाने के लिए गुजरात में डेहरी डेयरी सहकार योजना की शुरुआत की है, ठीक है। तो गुजरात में जो है स्टार्ट की गई है कौन सी? डेयरी सहकार योजना, ठीक है। डेयरी सहकार योजना का जो परिव्यय कुल है वो है आपका पाँच हज़ार करोड़ रुपए, और यह योजना सहकारी मंत्रालय के राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम द्वारा लागू की जाएगी। ये भी पॉइंट important है, ठीक है। सहकारी मंत्रालय का राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम, इसके द्वारा डेयरी डेयरी सहकार योजना लागू की जाएगी।
अगला पॉइंट है आपका, केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने आधिकारिक तौर पर चेन्नई में समुद्रयान परियोजना नामक भारत के पहले मानवयुक्त महासागर मिशन का प्रारंभ किया। तो समुद्रयान परियोजना, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, और भारत का पहला मानवयुक्त महासागर मिशन है। और इस, इसमें जो गहरे पानी में जो आपका सबमर्सिबल जाएगा उसका नाम क्या दिया गया है, तो उसका नाम दिया गया है मत्स्य सिक्स थाउजेंड, ठीक है। मत्स्य मतलब आपका होता है मछली, ठीक है, तो मत्स्य सिक्स थाउजेंड इसका नाम दिया गया है, जो जो है सबमर्सिबल ये आपके पानी के अंदर, गहरे पानी के अंदर मानवयुक्त महासागर मिशन को पूरा करेगी, ठीक है। पॉइंट नंबर फाइव है आपका, वित्त मंत्रालय ने 2020-21 के लिए कर्मचारी भविष्य निधि, ठीक है, ये important संस्था है आपकी, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड जो है इस पे जमा पर ब्याज दर को कितने प्रतिशत, साढ़े आठ प्रतिशत पर मंजूरी दे दी है। ये क्वेश्चंस जो है परसेंटेज वाले आपसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका चेन्नई मैसूर चेन्नई शताब्दी एक्सप्रेस, इसको क्या मिला है, इसको मिला है एकीकृत प्रबंधन प्रणाली यानी कि इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम का इनको प्रमाणन मिला है और ये प्राप्त करने वाली ये दक्षिण रेलवे की पहली ट्रेन बन गई है, ठीक है। तो दक्षिण रेलवे की पहली ट्रेन जिसको आईएमएस प्रमाणन मिला है वो है आपका चेन्नई मैसूर शताब्दी एक्सप्रेस। अगला है आपका ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी द्वारा वर्ष 2021 के लिए वैक्स को वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है। तो ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का जो है वर्ड ऑफ द ईयर आपसे पूछा जाता है, तो ये इसने इस ये 2021 के लिए वैक्स वर्ड, वैक्स को वर्ड ऑफ द ईयर चुना है, ठीक है। वैक्स का अर्थ क्या होता है, गाय होता है, और वैक्स का उपयोग टीकों के लिए एक संक्षिप्त संक्षिप्त रूप में भी किया जाता है, ठीक है। तो ये वैक्स वर्ड यूज किया गया है, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी द्वारा चुना गया है वर्ड ऑफ द ईयर 2021 के लिए। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार जिसका नाम जो है अब पहले जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, लेकिन अब क्या हो गया है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार उसका नाम बदल के कर दिया गया है। तो ये देखिए किन किन लोगों को मिला है यहाँ पे, उन सब के नाम हैं। इसके अलावा भी द्रोणाचार्य पुरस्कार और कई पुरस्कार मिले थे, लेकिन आप लोग क्या याद रखेंगे, आप लोग इसे याद रखेंगे। यहाँ तक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपके नीरज चोपड़ा को मिला है एथलेटिक्स में, रवि kumar को रेसलिंग में, लवलीन बोरगोहेन को मिला है, पी आर श्रीजेश को मिला है, अवनी लेख लेखरा, सुमित अंतिल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, मनो मनीष नरवाल, मिताली राज को क्रिकेट के लिए मिला है, सुनील छेत्री को फुटबॉल के लिए। इन सबको जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला है। इसके अलावा एक और नाम है, वो है आपका मनप्रीत सिंह, जो है ये हॉकी के टीम के कैप्टन हैं, इनको मिला है पुरुष टीम के लिए। ओके, तो इन सभी को जो है आपका इस वर्ष मिला है क्या, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका नाम बदल के अब हो गया है कौन सा खेल रत्न पुरस्कार हो गया इसका नाम बदल के, सॉरी, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। ओके, अगला पॉइंट है आपका, भारतीय रिजर्व बैंक ने अब बंधन बैंक को सरकारी कारोबार के संचालन के लिए एजेंसी बैंक के रूप में नियुक्त किया है। तो एजेंसी बैंक के रूप में किस बैंक को नियुक्त किया गया है आरबीआई के द्वारा? तो वो बंधन बैंक को नियुक्त किया गया है, ठीक है, आरबीआई ने नियुक्त किया है। अगला आपका है एडल गिव हुरून इंडिया परोपकार सूची 2021। तो परोपकारों की सूची, जो परोपकारी हैं इंडिया में, उनकी सूची आई है, जिसमें अजीम प्रेमजी, ठीक है, विप्रो एक जो है सॉफ्टवेयर कंपनी है, इसके संस्थापक है अजीम प्रेमजी, इनको जो है शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। इन्होंने कितने का दान दिया है? 9,713 करोड़ रुपए का इन्होंने दान किया है, ठीक है, 2020-21 के दौरान। तो ये आपके शीर्ष स्थान पे हैं। दूसरे नंबर पे आपके शिव नादर हैं, जो कि आपके एचसीएल कंपनी के जो है आपके सीईओ हैं, ठीक है। तीसरे नंबर पे आपके मुकेश अंबानी हैं। मुकेश अंबानी सबसे ज़्यादा कमाई में रहते हैं और ये आपका दान देने में ये तीसरे नंबर पे हैं। और चौथे नंबर पे कौन है? कुमार मंगलम बिड़ला। ओके, अगला है पॉइंट आपका, हरभजन सिंह और जवगल श्रीनाथ को मैरी लेबोन क्रिकेट क्लब, जो आपका एमसीसी क्लब होता है, एक जो है आपका प्रतिष्ठित क्लब है, इसकी आजीवन सदस्यता प्राप्त हुई है किसको? हरभजन सिंह को और जवगल श्रीनाथ को, ठीक है। Federation of Indian chapters chambers of commerce and industry, जो आप फिक्की आप एक संस्था है, इसके बारे में आप सब जानते हैं, इसने जो है क्या अरुण चावला को अपना नया महानिदेशक चुना है। तो फिक्की के नए महानिदेशक कौन है? फिक्की इंपॉर्टेंट संस्था है, याद रखिएगा, ठीक है। अरुण चावला, अरुण चावला को इसका महानिदेशक बनाया गया है। अमित रंजन द्वारा लिखित रानी लक्ष्मीबाई के वकील, तो रानी लक्ष्मीबाई के वकील था जिनका नाम था जॉन लैंग, ठीक है। इन पर एक पुस्तक लिखी गई है अमित रंजन के द्वारा, John Lang wanderer of Hindustan, slanderer of Hindustani और and liar for the Rani. तो ये आपका जो है लॉन्च की गई है ये पुस्तक, ठीक है। जॉन लैंग के नाम पे किसने पुस्तक लॉन्च की है? ये लॉन्च की है अमित रंजन ने। तो इस ये भी आप पॉइंट याद रखना कि ये रानी लक्ष्मीबाई के वकील थे जिनका नाम था जॉन लैंग, ठीक है। अगला है आपका बधिरों की जम्मू और कश्मीर टीम, यानी कि जो आपके बधिर, यानी कि जो आपके अपंग जो बच्चे हैं, बधिर जो आपके सुन बोल नहीं सकते हैं, उनकी बात कर रहा हूँ। इसकी ये कश्मीर की टीम थी, इसने फ्रांस के पेरिस में जो है विश्व बधिर जूडो चैंपियनशिप में पहला स्थान हासिल किया है। तो ये आपके भारत की टीम थी जम्मू कश्मीर से, ठीक है। अगला पॉइंट है, कुल चौरासी भारतीय वायुसेना के कर्मियों ने आठ देशों के अंतर्राष्ट्रीय बहुपक्षीय युद्धाभ्यास ब्लू फ्लैग 2021 में भाग लिया। तो भारतीय वायुसेना ने भाग लिया किसमें? ब्लू फ्लैग 2021 में। और इसमें कौन कौन से अन्य देश थे? अन्य सात देश आपके कौन थे? America, Britain, Germany, France, Italy, Greece और इसराइल। इसके अलावा आठवां देश कौन है आपका? भारत, ठीक है ना।
नेक्स्ट आपका है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोवैक्सीन के आपातकालीन प्रयोग को मंजूरी दे दी है। पहले इसने जो है कोवैक्सीन को मंजूरी नहीं दी थी, लेकिन भारत सरकार के दबाव के बाद इन्होंने कोवैक्सीन को भी मंजूरी दे दी है आपातकालीन प्रयोग के लिए। दक्षिण अफ्रीका के नाटककार और उपन्यासकार डेमन गलगुट ने the promise के लिए 2021 का बुकर पुरस्कार जीता है। तो दक्षिण अफ्रीका के ये नाटककार हैं डेमन गलगुट, इन्होंने एक the promise के लिए 2021 का बुकर पुरस्कार जीता है। बुकर पुरस्कार कितना important होता है ये आपको पता है, ठीक है। तो बुकर पुरस्कार होता है, इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार, दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो ये आपका बुकर पुरस्कार हो गया। डेमन किसको? गलगुट को मिला है। उन्मुक्त चंद ऑस्ट्रेलिया के बिग बैश लीग के लिए साइन अप करने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर बन गए हैं। तो आपका जैसे इंडियन प्रीमियर लीग होता है, आपका आईपीएल होता है भारत में, उसी तरह से ऑस्ट्रेलिया में आपका बिग बैश लीग है और वहाँ पर जाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन हो गए हैं? वो हो गए हैं आपके उन्मुक्त चंद, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम की सरकार ने महात्मा गांधी के जीवन और विरासत को मनाने के लिए पाँच पाउंड के सिक्के का अनावरण किया है। तो यूनाइटेड किंगडम में आप सब जानते हो कि पाउंड चलता है, ठीक है। पहले यूरो, मतलब कि जब ये आपका यूरोपीय सभी देशों में शामिल था तो ये इसका यूरो था, लेकिन ये अलग हो गया। तो अब यहाँ पे क्या चल रहा है? पाउंड चल रहा है, ठीक है। महात्मा गांधी के लिए इन्होंने ये एक प्रसिद्ध उद्धरण इन्होंने इस सिक्के पर अपना अनावरण किया है, जिसका जो क्या है आपका, मेरा जीवन मेरा संदेश, ठीक है। और भारत का राष्ट्रीय फूल कमल की भी छवि इस सिक्के पर है, ओके। अगला है पॉइंट आपका, बंधन बैंक ने असम में लोकप्रिय असमिया और बॉलीवुड गायक जुबीन गर्ग को बैंक का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। तो बंधन बैंक का जो है ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो वो बनाया गया है जुबीन गर्ग को। बंधन बैंक को अभी अभी आपने देखा था कि आरबीआई ने आपको एजेंसी बैंक के रूप में उसको नामित किया था, ठीक है ना। अभी कुछ देर पहले हमें अभी आपको बताया गया। भारतीय स्टेट बैंक ने पेंशन पेंशन भोगियों के लिए वीडियो जीवन प्रमाण पत्र सेवा शुरू की है। तो वीडियो जीवन प्रमाण पत्र क्या है कि वो घर बैठे ही वीडियो कॉल के माध्यम से ये बता सकते हैं बैंक को कि हम अभी जिंदा हैं, हमारा पेंशन भी भेजिए आप लोग, ठीक है। अगला है आपका, ये किस बैंक ने स्टार्ट किया है? एसबीआई ने। प्रियंका मोहितो को 2020 का तेनजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार जो है प्राप्त हुआ है। प्रियंका मोहिते का नाम आप याद हो आपको, पिछली महीने की current affairs में बताया गया था किसी महीने में। तो ये इनका नाम क्यों जो है important है, ये आप लोग अगर कमेंट करके बताएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, ठीक है। तेनजिंग नोर्गे साहसिक राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार इनको 2020 का दिया गया है प्रियंका मोहिते को।
कन्नड़ अभिनेता पुनीत राजकुमार, इन, इनका जो है हाल ही में निधन हो गया था, ठीक है, पुनीत राजकुमार का। इनको मरने, मरणोपरांत जो है बसवश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। बसवश्री पुरस्कार कहाँ का है? ये आपका कर्नाटक का पुरस्कार है, ठीक है। बसवश्री पुरस्कार कर्नाटक का पुरस्कार है, ये पुनीत राजकुमार को दिया गया है। गूगल की मूल कंपनी तो आप सब जानते हो उसकी जो है मदर कंपनी कौन सी है, अल्फ़ाबेट है, ठीक है। इसने दवाओं की खोज के लिए एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित ड्रग डिस्कवरी स्टार्टअप जिसका नाम क्या है, आइसोमॉर्फिक लैब, ये स्टार्ट की है किसने, अल्फ़ाबेट ने दवाओं की खोज के लिए आइसोमॉर्फिक लैब्स की स्थापना की है। ओके, 400 टी ट्वेंटी विकेट लेने वाले सबसे युवा गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं आपके राशिद खान। नेक्स्ट आपका है प्रदीप मैगजीन की किताब है। प्रदीप मैगजीन एक जो है अच्छे आपके पत्रकार हैं, क्रिकेटर से संबंधित न्यूज़ देते हैं, ठीक है। इनकी किताब आई है not just cricket a reporter's journey, ठीक है, not just cricket a reporter journey इन्होंने लॉन्च की है अपनी पुस्तक। त्रिपुरा जो है द्वारा देश का पहला बांस से बना क्रिकेट का बैट और स्टंप विकसित किया गया है। तो पहली बार जैसे कि अभी और दूसरे लकड़ी से जो है बैट और स्टंप ये सब बनते थे, पहली बार जो है बांस से स्टंप और बैट का विकास किसने किया है, त्रिपुरा ने, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता प्रख्यात क्रिकेट कोच तारक सिन्हा का निधन हो गया। ये तारक मेहता नहीं है, तारक सिन्हा है, ठीक है। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ था, ये क्रिकेट कोच थे तारक सिन्हा, इनका हाल ही में निधन हो गया। चीन ने क्या किया कि दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह जिसका नाम क्या है, गुआंगमू या S D G sat one, ठीक है, ये इसका नाम है, इसको लॉन्च किया है। दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किसने लॉन्च किया है, तो लॉन्च किया है चीन ने। मेघालय मंत्रिमंडल ने पूर्वी पश्चिमी खासी हिल्स, ये इस नाम से जो है एक नए जिले के निर्माण को मंजूरी दी है किसने, मेघालय के मंत्रिमंडल ने, ठीक है। पूर्वी पश्चिमी खासी हिल्स नाम के नए जिले के निर्माण को मंजूरी दे दी है मेघालय ने। अगला आपका है टेबल टेनिस में भारतीय जोड़ी मनिका बत्रा और अर्चना गिरीश कामत ने स्लोवेनिया के लास्को में W T T contender tournament की युगल खिताब जीता। तो ये भारतीय टेबल टेनिस से संबंधित नाम है दोनों, मनिका बत्रा और अर्चना गिरीश। मनिका बत्रा को आप जानते होंगे, अर्चना गिरीश भी आप ध्यान रखिएगा, टेबल टेनिस से संबंधित हैं। इन्होंने जो है अभी अभी हाल ही में W T T contender tournament में महिला युगल का खिताब जीता है। विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप, तो किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भारत के जम्मू कश्मीर राज्य की तजामुल इस्लाम ने स्वर्ण पदक जीता। तो ये वर्ल्ड किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप थी जिसमें आपके जम्मू कश्मीर जो है राज्य की जो है तजामुल इस्लाम जो थी, इनको इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है।
अगला आपका है पंजाब ऊतक संस्कृति आधारित बीज नियमों को मंजूरी देने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि ऊतक संस्कृति आधारित बीज नियमों को मंजूरी देने वाला पहला भारतीय राज्य कौन है, तो वो आपका है पंजाब। ठीक है, तो याद रखिएगा। november 2021 में हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम द्वारा जारी ये आपका एक रिपोर्ट है, इंडेक्स है, ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स। इसमें भारत को अट्ठारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है, तो वो है आपका अट्ठारहवां स्थान और इसमें नॉर्वे जो है पहले स्थान पे है। ये आपका नेशनल लॉजिस्टिक इंडेक्स है, लॉजिस्टिक मतलब सामान ढोने से संबंधित होता है। ठीक है, इसमें गुजरात जो है शीर्ष पर, यानी कि गुजरात पहले नंबर पे है नेशनल लॉजिस्टिक इंडेक्स में। ये केवल भारत देश के अंदर का इंडेक्स है। ओके, गुजरात के बाद हरियाणा है, उसके बाद पंजाब है, ठीक है ना, दूसरे और तीसरे नंबरों पे। पाकिस्तान के आसफ अली और आयरलैंड की लॉरा डेलानी को अक्टूबर के लिए ICC player of the month चुना गया है। ये आईसीसी ने हर महीने जो है प्लेयर ऑफ the month चुनने का नाटक शुरू किया है, तो ये जो है हर महीने दो नाम आ जाते हैं। तो आपको पहला वाला जरूर याद रखना है। पहला पुरस्कार जनवरी में दिया गया था और यह ऋषभ पंत जो कि आपके भारत के थे और शबनीम इस्माइल दक्षिण अफ्रीका को मिला था। ठीक है, अक्टूबर का मिला है आसिफ अली और लॉरा डेलानी को। नेक्स्ट आपका है जम्मू और कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर। जो श्रीनगर है ये यूनेस्को के रचनात्मक शहरों में शामिल हुआ है, बस आप इतना याद रखिएगा। यूनेस्को के रचनात्मक शहरों में शामिल होने वाला हाल ही का कौन सा शहर है, तो वो है आपका श्रीनगर। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 15 november को जनजातीय गौरव दिवस, अभी आपको इंपॉर्टेंट डेज में जब बता रहा था तो मैंने इसको बताया था कि 15 november को भारत सरकार ने स्टार्ट किया है, जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित किया है इसको। 15 november इसलिए चुना गया क्योंकि इस तारीख को श्री बिरसा मुंडा की जयंती होती है। ठीक है, 15 november को बिरसा मुंडा की जयंती होती है, इसीलिए इस दिन जनजातीय गौरव दिवस के रूप में घोषित किया गया है इस वर्ष से। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका 101वें सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का जो है मुख्यालय आपके भारत में ही है, गुड़गांव में। ठीक है, तो इसमें ये 101वें सदस्य देश के रूप में शामिल हो गया है संयुक्त राज्य अमेरिका। ओके, इंटेलिजेंस ब्यूरो में विशेष निदेशक शीलवर्धन सिंह को नया सीआईएसएफ महानिदेशक नियुक्त किया गया है। तो याद रखिए शीलवर्धन सिंह जो है क्या बनाए गए हैं, सीआईएसएफ के महानिदेशक बनाए गए हैं। अगला नाम याद रखिए अतुल करवाल एनडीआरएफ के महानिदेशक बनाए गए हैं। ठीक है, तो शीलवर्धन सिंह सीआईएसएफ के महानिदेशक बनाए गए हैं, अतुल करवाल किसके, एनडीआरएफ के महानिदेशक बनाए गए हैं। नेक्स्ट आपका आर हरि kumar आप याद रखोगे, तो आर हरि kumar को क्या बनाया गया है, तो आर हरि kumar को भारत सरकार द्वारा नौसेना स्टाफ का अगला प्रमुख बनाया गया है। अगला प्रमुख नामित किया गया है। ठीक है, यानी कि अभी जो है जब वो रिटायर होंगे तो कौन जो है नौसेना का प्रमुख बनेगा, तो वो बनेंगे आर हरि kumar. ओके, नेक्स्ट है आपका कोप 26 के साथ साथ जर्मन वॉच द्वारा द्वारा जारी वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक। तो ये आपका क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है, इसमें भारत जो है दसवें स्थान पर रखा गया है, ठीक है। वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो ये दिया गया है आपका दसवां स्थान, ठीक है। अब देखिए इसमें अगला, देखिए अगला पॉइंट क्या है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्कॉटलैंड में आयोजित कोप 26 ग्लासगो जलवायु शिखर सम्मेलन, अभी आपको पता है कि कोप 26 जो है आपका कहाँ पे अ, अ, किया गया था आयोजित, तो ये स्कॉटलैंड में आयोजित किया गया था ग्लासगो में, ठीक है ना। इसको संबोधित करते हुए भारत ने क्या कहा कि भारत 2070 तक, ये सन आप याद रखना, 2070 तक शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन के अपने लक्ष्य को हासिल कर लेगा। तो यानी कि शून्य कार्बन जो है भारत कब तक ये इस लक्ष्य को हासिल करेगा, शून्य कार्बन के लक्ष्य को, तो 2070 तक हासिल करेगा, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स याद रखना कि 2030 तक का जो लक्ष्य आपका साढ़े चार सौ गीगावाट था, वो अब जो है सौर ऊर्जा का जो लक्ष्य है वो अब 500 गीगावाट तक हो जाएगा, ठीक है, 2030 तक। 2030 तक जो है भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकता का जो 50% है ये अक्षय ऊर्जा के माध्यम से पूरा करेगा। ये भी आपको याद रखना है कि 50% ऊर्जा अक्षय ऊर्जा के माध्यम से पूरी की जाएगी। पांच सूत्री योजना जो कि पंचामृत है के बीच कार्बन उत्सर्जन में एक अरब टन की कमी की जाएगी और शुद्ध 45% कार्बन की कटौती की जाएगी भारत के द्वारा। ये भी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोप 26 में बोला है, ठीक है। इसके अलावा ऊर्जा की प्रति यूनिट उत्पादित वस्तुओं की संख्या 2030 तक 45% कम हो जाएगी, जो कि पहले आपका 35% था, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका पॉइंट है आपका नरेंद्र मोदी और उनके समकक्ष बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन आपके ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री हैं। संयुक्त रूप से इन्होंने कोप 26 में जो है क्या किसकी पहल की शुरुआत की, तो one sun one world one grid, ठीक है ना। तो ये आप ये वाला जो स्टार्ट किया गया है पहल, इसको आप जरूर याद रखेंगे। One sun one one world one grid जो है पहल कहाँ पे शुरू की गई, तो याद रखना कोप 26 में स्टार्ट की गई थी। किसके किसके द्वारा, नरेंद्र मोदी और बोरिस जॉनसन के द्वारा, ठीक है, भारत और इंग्लैंड के द्वारा। नेक्स्ट आपका है रोम इटली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन। देखिए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन अलग है, ये कहाँ पे आयोजित की गई थी, रोम इटली में। अभी आपने ऊपर देखा कोप छब्बीस, कोप छब्बीस कहाँ पे था, ग्लासगो स्विट्जरलैंड ना, स्कॉटलैंड, ठीक है, ग्लासगो स्कॉटलैंड में था। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आपका रोम इटली में आयोजित किया गया था। इसका समापन जो है किसके साथ हुआ, तो रोम घोषणा के साथ इसका समापन हुआ। तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था, तो रोम इटली में, ठीक है। और आपका कोप छब्बीस तो वो स्कॉटलैंड ग्लासगो में, ठीक है ना। अगला देखिए पॉइंट क्या है, दिल्ली सरकार ने निर्माण श्रमिकों के लिए श्रमिक मित्र योजना की शुरुआत की है। तो श्रमिक मित्र योजना की स्टार्ट किसने की है? तो वो की है दिल्ली सरकार ने। पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस नेता जिनका नाम क्या है, सलमान खुर्शीद, इन्होंने हाल ही में अयोध्या फैसले पर एक पुस्तक जो है लिखी थी जिसका नाम था sunrise over Ayodhya nationhood in our times. तो सनराइज ओवर अयोध्या पुस्तक का जो है शीर्षक था, किसने लिखा था? सलमान खुर्शीद। इस पर काफ़ी बवाल हुआ था। ओके, क्वेश्चन नंबर 49 आपका क्वेश्चन नहीं, पॉइंट नंबर 49 है। वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान जिनका नाम क्या था, ड्वेन ड्वेन ब्रावो, ठीक है, पहले ये कप्तान थे। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। तो ड्वेन ड्वेन ब्रावो जो है ये आपके वेस्ट इंडीज क्रिकेट टीम से संबंधित थे। ये आपके हरदीप सिंह पुरी ने क्या किया है, इन्होंने हिसार हरियाणा में महारानी लक्ष्मीबाई कॉलेज भिवानी रोहिल्ला में रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा का अनावरण किया है। तो ये आपका पूछा जा सकता है कि ये वाला कॉलेज कहाँ पे है, तो ये आपके हिसार हरियाणा में था, ठीक है, जहाँ पे ये रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। नासा और स्पेस एक्स ने 10 november 2021 को क्रू थ्री मिशन लॉन्च किया। तो नासा और स्पेस एक्स ने जो है कौन सा मिशन लॉन्च किया था, मिलके क्रू थ्री मिशन लॉन्च किया। और आपको पॉइंट याद रखना है कि भारतीय मूल के नासा के अंतरिक्ष यात्री जो हैं राजाचारी जो हैं, इनका नाम राजाचारी है, ये आपके मिशन के कमांडर हैं। तो क्रू थ्री मिशन के कमांडर कौन है, तो वो हैं आपके राजाचारी, जो कि भारतीय मूल के हैं। ओके, लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता कौन थे, फूमियो किशिदा, ये जापान के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। तो फूमियो किशिदा जो है वर्तमान में क्या है, जापान के प्रधानमंत्री हैं। ओके, ओडिशा सरकार ने रक्षक नाम से सड़क सुरक्षा पहल की शुरुआत की। तो सड़क सुरक्षा पहल रक्षक कहाँ से स्टार्ट स्टार्ट किया गया, तो ये आपके उड़ीसा सरकार ने स्टार्ट किया है। ओके, नेक्स्ट आपका है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय रिजर्व बैंक की दो नवीन ग्राहक केंद्रित पहलों की शुरुआत की गई है। तो कौन-कौन सी पहल हैं ये आरबीआई की? आरबीआई खुदरा प्रत्यक्ष योजना और रिजर्व बैंक एकीकृत लोकपाल योजना। तो एकीकृत लोकपाल योजना और खुदरा प्रत्यक्ष योजना जो दोनों जो हैं आरबीआई के द्वारा हाल ही में स्टार्ट की गई। आरबीआई के गवर्नर का नाम आप सबको पता है शक्तिकांत दास। आरबीआई के डिप्टी गवर्नर भी आपसे पूछ लिए जाते हैं, तो महेश कुमार जॉन जैन, माइकल देवव्रत पात्रा और एम राजेश्वर राव और टीबी टी रविशंकर, ये जो हैं क्या हैं, ये आपके गवर्नर और डिप्टी गवर्नर हो गए आरबीआई के। भारत की पहली शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया आपके भुवनेश्वर उड़ीसा में। तो पहली बार आयोजित किया गया, तो इसलिए आप याद रखेंगे कि शारीरिक राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप कहाँ पे, तो भुवनेश्वर उड़ीसा में पहली बार आयोजित किया गया। मित्रभा गुहा बने भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर। इसी महीने में भारत के इकहत्तरवें ग्रैंड मास्टर भी बने थे, जिनका नाम क्या था, संकल्प गुप्ता, ये महाराष्ट्र के थे। इसी महीने में इकहत्तरवें आपके ग्रैंड मास्टर बने थे। फिर मित्रभा गुहा जो है भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ओके, अगला देखिए पॉइंट, नोबेल पुरस्कार विजेता और दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जिनका नाम था फ्रेडरिक विलेम डी क्लार्क, ठीक है, इनका हो गया है निधन, ठीक है। तो ये आपके नोबेल पुरस्कार के विजेता भी थे और दक्षिण अफ्रीका के पहले राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। इनका हाल ही में निधन हो गया, याद रखिएगा आप लोग। एक नायका प्लेटफॉर्म है, ये आपका ब्यूटी और फैशन के लिए ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। इसकी सीईओ जिनका नाम क्या है, फाल्गुनी नायर, ये भारत की सबसे अमीर सेल्फ मेड महिला बन गई हैं। तो भारत की सबसे अमीर सेल्फ मेड महिला, यानी कि खुद से इन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया था और ये जो है एकदम बिलियनियर बन गई हैं। तो इनका नाम क्या है, इनका नाम है फाल्गुनी नायर। तो ठीक है ना, नायका जो है आपके ब्यूटी और फैशन प्लेटफॉर्म है। स्पेनिश जर्मन अभिनेता जिनका नाम क्या है, डेनियल ब्रुहल। तो डेनियल ब्रुहल जो है इनको संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के लिए सद्भावना राजदूत नामित किया गया है। तो संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम का जो है सद्भावना राजदूत किसको बनाया गया है, तो वो बनाया गया है डेनियल ब्रुहल को। ओके, सत्यनारायण प्रधान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आपके सत्यनारायण प्रधान किसके हैं, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के महानिदेशक हैं। अभी आपने ढेर सारे महानिदेशक ऊपर पढ़े थे, ठीक है ना, तो ये आप एक और याद रखिएगा। प्रमोद चंद्र मोदी को राज्यसभा का नहा, नया महासचिव नियुक्त किया गया है। तो राज्यसभा के महासचिव भी आपसे पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा प्रमोद चंद्र मोदी को बनाया गया है। भारतीय नौसेना और रॉयल थाई नौसेना यानी कि थाईलैंड, भारत और थाईलैंड के बीच में आपका कोरपैट का आयोजन किया गया। तो ये कोरपैट जो है अलग-अलग देशों के साथ आयोजित किया जाता रहता है। ये कोरपैट आपसे एग्जाम में पूछा भी नहीं जाएगा, क्योंकि कभी-कभी कोरपैट भारत थाईलैंड, कभी भारत इंडोनेशिया, इन सब के बीच आपका कोरपैट अभ्यास होता रहता है। भारत के सेना प्रमुख जिनका नाम क्या है, जनरल प्रभु राम शर्मा, इनको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है। तो भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से किसको सम्मानित किया गया, तो नेपाल के सेना प्रमुख थे जिनका नाम क्या है, जनरल प्रभुराम शर्मा। तो ये नाम आप याद रखिएगा, जनरल प्रभुराम शर्मा। बर्मिंघम 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में जो है आपके महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी जो है इसका डेब्यू किया गया है, यानी कि पहली बार जो है कौन सा क्रिकेट जो है शामिल किया गया आपसे पूछा जा सकता है। तो महिलाओं की जो आपकी क्रिकेट की टी ट्वेंटी होती है इसको पहली बार जो है राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल किया गया है, ठीक है, 2022 में जो आपके राष्ट्रमंडल खेल होंगे। यूपी के वाराणसी से चोरी हुई मां अन्नपूर्णा की मूर्ति 100 साल बाद कनाडा से वापस आई है। तो मां अन्नपूर्णा की मूर्ति अभी हाल ही में वापस आई, कहाँ से आई है वापस, तो कनाडा से ये वापस लाई गई है और ये जो है यूपी के वाराणसी में इसकी स्थापना भी की जा चुकी है।
तेलंगाना में भद्राचलम को आईआरसीटीसी की रामायण सर्किट ट्रेन में एक गंतव्य के रूप में जोड़ा गया है। यानी कि इसका क्या है कि रामायण सर्किट ट्रेन उन स्थानों से जाती थी जहाँ जो है जहाँ जहाँ रामायण से संबंधित आपके स्थल थे। तो इसमें एक और स्थल को जोड़ा गया है जिसका नाम क्या है, भद्राचलम। ये आपके कहाँ पे है, तेलंगाना में है। ओके, आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के हिस्से के रूप में उत्तर प्रदेश के झांसी में तीन दिवसीय राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व का आयोजन किया जाएगा। तो याद रखना कि राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा, तो ये झांसी में किया जाएगा। उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के रानीखेत में, यानी कि उत्तराखंड में भी डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ पर भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र या फिर जर्म प्लाज्म संरक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है, तो ये आपके उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में रानीखेत में किया गया है। ठीक है, अल्मोड़ा जिले के रानीखेत में। ठीक है, भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र या फिर जर्म प्लाज्म संरक्षण केंद्र है ये। ओके, आईसीसी ने घोषणा की है कि क्रिकेट के दिग्गज महेला जयवर्धने, शान पोलाक और जेनिट ब्रिटेन को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो ये important इतना नहीं है, लेकिन आप याद रखेंगे। महेला जयवर्धने, शान पोलाक और कौन, जेनिट ब्रिटेन जो कि इंग्लैंड के हैं, इनको हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। सॉरी, देवाशीष मुखर्जी द्वारा लिखित the disruptor how Vishwanath Pratap Singh shook India, ये एक पुस्तक थी। ठीक है, देवाशीष मुखर्जी की, इसको आप ध्यान रखेंगे। तमिल फिल्म जो आपकी कुझंगल थी, जिसको अभी हाल ही में ऑस्कर पुरस्कार के लिए आधिकारिक रूप से भारत से भेजा गया है, इसको जो है इफ्फी 2021 आपका जो आपका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल होता है गोवा में आयोजित किया जाता है हर साल, इसमें प्रदर्शित करने के लिए भी इस फिल्म को चुना गया। किसको, कुझंगल को। ठीक है, पीयूष गोयल ने तमिलनाडु के तंजावुर में भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय लॉन्च किया है। तो याद रखना कि भारत का पहला डिजिटल खाद्य संग्रहालय कहाँ पे लॉन्च किया गया, तो वो लॉन्च किया गया है तमिलनाडु के तंजावुर में। ठीक है, हरियाणा के गुरुग्राम में भारत का पहला मत्स्य व्यवसाय इंक्यूबेटर का उद्घाटन किया गया, तो भारत का पहला है। ठीक है, मत्स्य व्यवसाय इंक्यूबेटर का उद्घाटन कहाँ किया गया, ये किया गया है गुरुग्राम हरियाणा में। और पहला खाद्य डिजिटल खाद्य संग्रहालय कहाँ पे है, तो वो आपका तमिलनाडु के तंजावुर में। ठीक, अगला आपका तेलंगाना के पोचमपल्ली गांव को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांवों में से एक के रूप में चुना गया है। तो ये आपका पोचमपल्ली गांव है, कहाँ का, तेलंगाना का। संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन ने इसको सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांवों में से एक चुना है। ठीक है, पूरे विश्व भर के जो सर्वश्रेष्ठ गांव हैं पर्यटन की दृष्टि से, उसमें आपका पोचमपल्ली गांव तेलंगाना को भी चुना गया है।
बॉलीवुड अभिनेता जो कि सलमान खान है, इनको महाराष्ट्र का कोविड वैक्सीन टीकाकरण का एम्बेसडर बनाया गया है। तो सलमान खान महाराष्ट्र के कोविड वैक्सीन टीकाकरण एम्बेसडर हैं। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने किसको? सोम्बी सार्प को, सोम्बी सार्प को भारत में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में नियुक्त किया है। ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में संयुक्त राष्ट्र का रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर किसको नियुक्त किया गया हाल ही में, तो वो कौन है आपके? सोम्बी सार्प। ओके, बीसीसीआई के अध्यक्ष आपके सौरभ गांगुली को आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अध्यक्ष के रूप में <clears throat> नियुक्त किया गया है। तो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं आपके सौरभ गांगुली, इन्होंने आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति का अध्यक्ष किसको बनाया गया है? तो वो बनाया गया है आपके सौरभ गांगुली को। ठीक है, तो ये बीसीसीआई के अध्यक्ष तो हैं ही सौरभ गांगुली, इनको आईसीसी में भी पुरुष क्रिकेट समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट आपका है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हरियाणा में आदर्श गांव सुई का उद्घाटन किया। तो ये सुई जो है ये क्या है? ये गांव का नाम है, ठीक है ना। ये हरियाणा में एक आदर्श गांव जो है बनाया गया है। आदर्श गांव जो है, आदर्श ग्राम योजना प्रधानमंत्री द्वारा स्टार्ट की गई थी, ठीक है। तो उसका उद्घाटन अभी, ये भी एक गांव है आदर्श गांव, उसका उद्घाटन किया है रामनाथ कोविंद ने। हरियाणा का ये गांव है। केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने नोएडा में उत्तर प्रदेश राज्य के पहले वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर का उद्घाटन किया है। तो उत्तर प्रदेश राज्य का पहला वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर कहाँ पे स्थापित किया गया है? तो वो स्थापित किया गया है नोएडा में, याद रखिएगा इसको। और इसको किसने बनाया है इस वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर को? तो ये भेल ने, ठीक है ना। ये भेल आपका जो है एक इलेक्ट्रिक कंपनी है, तो ये इसने इसको बनाया है। ओके, अगला आपका है एमसी मैरी कॉम को ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो ट्राइफेड जो है आपके जनजातीय संबंधित होता है, ठीक है, जनजातीय संबंधित एक संस्था है ट्राइफेड, तो इसका ब्रांड एम्बेसडर ट्राइफेड आदि महोत्सव का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है एमसी मैरी कॉम को। आदि महोत्सव क्या है? एक राष्ट्रीय आदिवासी त्यौहार है। तो आदि महोत्सव एक राष्ट्रीय आदिवासी त्यौहार है। ट्राइफेड आपका किससे संबंधित है? जनजातीय से। 2021 ट्रेस वैश्विक रिश्वत जोखिम इंडेक्स, तो वैश्विक रिश्वत जोखिम इंडेक्स है, इसमें भारत किस स्थान पे है? बयासीवें स्थान पे, और डेनमार्क इसमें किसमें है? प्रथम स्थान पे। तो रिश्वत जोखिम रैंकिंग में आपका भारत किस नंबर पे है? बयासी नंबर पे। तो इसी के साथ पॉइंट नंबर 82 आ जाता है। आईसीसी ने 2026 आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी भारत और श्रीलंका को दी है। तो 2026 में जो आईसीसी का पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप होगा उसका जो मेज़बानी करेगा वो भारत और श्रीलंका करेगा। इसके अलावा 2031 में जो आपकी आईसीसी पुरुष की जो 50 ओवर यानी कि जो आपका वर्ल्ड कप होता है, फुल वर्ल्ड कप होता है, उसकी मेज़बानी जो है भारत और बांग्लादेश को सौंपी गई है। तो 2026 में टी ट्वेंटी की मेज़बानी भारत को मिली है और 2031 में जो है जो आपका मेन आपका वर्ल्ड कप होता है 50 ओवर वाला, उसकी मेज़बानी भारत और बांग्लादेश को मिली है। ठीक है, यानी कि भारत के साथ साथ बांग्लादेश में भी कुछ मैच खेले जाएंगे।
टेनिस में स्पेन की गार्बिन मुगुरुजा ने अपना पहला डब्ल्यू टी ए फाइनल खिताब जीता। तो वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन आपका इसमें जो है, इसका जो खिताब है किसने जीता है? गार्बिन मुगुरुजा कहाँ की हैं? स्पेन की। ओके, गुरु नानक की पाँच सौ बावनवीं जयंती है। बस ये नंबर आप याद रखना कि गुरु नानक की इस वर्ष कौन सी जयंती मनाई गई, तो वो मनाई गई आपकी पाँच सौ बावनवीं जयंती। इसे प्रकाश उत्सव या फिर गुरु पूरब के नाम से भी मनाया जाता है और इस वर्ष यह 19 november को मनाया जा रहा है, ठीक है ना। दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क आप सबको पता है ये कहाँ पे बनाई गई थी। अगर आपको पता हो और वो दर्रे का नाम भी पता हो तो आप कमेंट करके जो है बताइएगा, ठीक है, कि दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क कहाँ पे बनाई गई थी, उसका किस दर्रे के पास बनाई गई थी। तो उस ये बनाने के लिए सीमा सड़क संगठन को गिनीज वर्ल्ड का रिकॉर्ड प्रमाण पत्र मिला है। तो Guinness world, Guinness world record किसको दिया गया है? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि सीमा सड़क संगठन को, क्योंकि इन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क कहाँ पे बनाई थी? लद्दाख में बनाई थी, ठीक है ना, उमलिंगला दर्रे के पास में। ज्योफ एलार्डिस आईसीसी के स्थायी सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए। तो याद रखना सीईओ जो है पहले थे मनु साहनी, ठीक है, तो पहले आपके मनु साहनी थे, लेकिन जुलाई में जो है ये इनको जो है इस्तीफा देना पड़ा था, ठीक है, इनको इस्तीफा देना पड़ा था। अब जो है इनके स्थान पे कौन आ गए हैं? तो ये ज्योफ एलार्डिस आए हैं, ठीक है। आईसीसी में सीईओ अलग होता है, अध्यक्ष अलग होता है, उपाध्यक्ष अलग होता है, याद रखिएगा। आईसीसी के अध्यक्ष पूछा जाएगा तो वो हैं आपके ग्रेग बार्कले, और उपाध्यक्ष कौन है? तो उपाध्यक्ष है इमरान ख्वाजा। लेकिन आपके आईसीसी के सीईओ कौन है? तो वो आपके हैं ज्योफ एलार्डिस, ठीक है, ज्योफ एलार्डिस। आईएनएस विशाखापत्तनम जो कि आपका स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल है और इसको जो है भारतीय नौसेना में डाक नौसेना डॉकयार्ड मुंबई से शामिल किया गया है। तो आईएनएस विशाखापत्तनम को ये अधिकतर इस, इस ये इस क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाता है कि जैसे आईएनएस विशाखापत्तनम को जो है कहाँ से शामिल किया गया भारतीय सेना में, तो आपको पता होना चाहिए कि ये डॉकयार्ड नौसेना डॉकयार्ड मुंबई से शामिल किया गया, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार अभी हाल ही में जो है दिए गए हैं, तो इसमें सबसे स्वच्छ शहर फिर से 2021 के लिए कौन चुना गया? तो ये आपका इंदौर है। पिछले वर्ष भी सबसे स्वच्छ शहर इंदौर ही था। सबसे स्वच्छ गंगा शहर यानी कि गंगा नदी जिस शहर, जिन शहरों से बहती है उनमें सबसे स्वच्छ कौन है? तो उनमें सबसे स्वच्छ है वाराणसी। सबसे स्वच्छ जिला अगर पूछ लिया जाएगा, सबसे स्वच्छ जिला कौन सा है, तो वो कौन सा है आपका सूरत, ठीक है ना। तो सबसे स्वच्छ जिला सूरत हो जाएगा। और सबसे स्वच्छ राज्य, और इसमें भी कैटेगरी है, इसमें यह कैटेगरी है कि 100 से अधिक शहरी निकाय अगर हैं तब, तब जो आपके राज्य हैं उनमें आपका नंबर one पे छत्तीसगढ़ है। और सबसे स्वच्छ राज्य जिसमें 100 से कम शहरी निकाय हैं तो वो कौन से हैं आपके झारखंड, ठीक है ना। इसके अलावा आप उत्तर प्रदेश से संबंधित एक पॉइंट याद रखेंगे कि सबसे स्वच्छ मध्यम शहर की जब बात की जाएगी, सबसे स्वच्छ मध्यम शहर कौन सा है, 3 से 10 लाख जनसंख्या, तो आपका नोएडा है। सबसे स्वच्छ शहर तो आपका इंदौर है, ठीक है ना। लेकिन सबसे स्वच्छ मध्यम शहर जहाँ की 3 से 10 लाख तक की जनसंख्या हो, वो आपका है नोएडा, ठीक है, ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला देखिए, प्रदेशों में आंध्र प्रदेश पुलिस ने आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स 2021 में शीर्ष स्थान प्राप्त किया। तो स्मार्ट पुलिसिंग यानी कि जो पुलिस की स्मार्टनेस है, स्मार्टनेस का मतलब ये कि वो कितने जो है इंटरनेट का और इन सब चीज़ों का, कंप्यूटर का कितने अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर ले रही है, ठीक है ना। तो स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में आंध्र प्रदेश पुलिस पहले नंबर पे है, तेलंगाना दूसरे नंबर पे है, असम पुलिस तीसरे नंबर पे है और उत्तर प्रदेश अगर आपसे पूछ लिया जाएगा तो उत्तर प्रदेश 28वें स्थान पे है, ठीक है। आईपीएफ स्मार्ट पुलिसिंग इंडेक्स में उत्तर प्रदेश की रैंक क्या है, 28वीं है, ठीक। और अंतिम स्थान पे कौन है, तो एकदम अंतिम स्थान पे आपका बिहार है। गृह मंत्रालय द्वारा दिल्ली का जो सदर बाजार पुलिस स्टेशन है उसको 2021 के लिए भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया है। तो गृह मंत्रालय ने ये जो है घोषणा की है, ठीक है ना, कि दिल्ली का जो सदर बाजार पुलिस स्टेशन है वो 2021 का भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन है। ओके, दक्षिण अफ्रीका का के पूर्व कप्तान एबी डिविलियर्स, इनका नाम आप सब जानते होंगे, इन्होंने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की, यानी कि अब ये आईपीएल भी नहीं खेलेंगे। ओके, शिक्षा मंत्री ने आईआईटी गुवाहाटी में सेंटर फॉर नैनो टेक्नोलॉजी का उद्घाटन किया। तो सेंटर फॉर नैनो टेक्नोलॉजी का हाल ही में कहाँ पे उद्घाटन किया गया, तो वो किया गया गुवाहाटी में। अल सल्वाडोर ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी बनाने की योजना बनाई। तो पहला जो है बिटकॉइन सिटी बनाने की घोषणा किसने की है, तो वो की है एल सल्वाडोर ने। ओके, कार्तिक पूर्णिमा पर ओडिशा ने बोईता बंदना महोत्सव मनाया। तो ये महोत्सव पूछ लिए जाते हैं आपके जन स्टैटिक gk में, ठीक है। तो बोईता बंदना महोत्सव कहाँ पे मनाया गया, तो वो मनाया गया ओडिशा में। ओके, यह भी आपसे पूछा जा सकता है बोईता बंदना महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो आप याद रखेंगे ओडिशा में। मत्स्य विभाग द्वारा आंध्र प्रदेश को देश में सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य आपका मैरीन स्टेट जो है घोषित किया गया है। किसको सबसे अच्छा मैरीन स्टेट, मैरीन स्टेट कौन सा है, तो वो आपका है आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। आंध्र प्रदेश को सबसे अच्छा जो है समुद्री राज्य का दर्जा दिया गया है। प्रथम नाम का एक एनजीओ है, इसको जो है क्या दिया गया है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। तो याद रखना इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 से किसको सम्मानित किया गया है, तो वो सम्मानित किया गया है प्रथम एनजीओ को, ठीक है। क्यों किया गया है, क्योंकि इन्होंने भारत में शिक्षा के दायरे के विस्तार करने के लिए काम किया है। ओके, ग्रुप कैप्टन अभिनंदन वर्धमान को जो है क्या दिया गया, वीर चक्र से सम्मानित किया गया है। याद रखिएगा ग्रुप कैप्टन अभिनंदन वर्धमान को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा वीर चक्र से सम्मानित किया गया। इसके अलावा कीर्ति चक्र किसको दिया गया, तो वो दिया गया है सैपर प्रकाश जाधव को। और चार लोगों को आपका तीन लोगों को क्या दिया गया है, तीन लोगों को आपको दिया गया है शौर्य चक्र मेजर विभूति शंकर ढोंडियाल, नायक सूबेदार सोमवीर और मेजर महेश कुमार भोरे को शौर्य चक्र दिया गया है। important ज़्यादा नाम आपका ये है, अभिनंदन वर्धमान को कौन सा दिया गया तो उन्हें दिया गया है वीर चक्र। ओके, और 98 पॉइंट है आपका। अनीता देसाई को क्या दिया गया? तो अनीता देसाई को Tata literature live life time achievement award से सम्मानित किया गया। याद रखिएगा, अनीता देसाई जो है महत्वपूर्ण लेखक हैं और इनको जो है Tata literature live life time achievement award से सम्मानित किया गया है। सैयद अकबरुद्दीन जो आपके पहले जो है भारत के प्रवक्ता थे आपके यूएन में, ठीक है ना, इन इन्होंने एक पुस्तक लिखी है India versus UK the story of an unprecedented diplomatic win, ठीक है ना। तो India versus UK the story of an unprecedented diplomatic win जो है किसकी पुस्तक है? तो ये है आपके सैयद अकबरुद्दीन की पुस्तक है। ओके, अमित शाह ने मणिपुर में रानी गाइदिन्ल्यू संग्रहालय की आधारशिला रखी। तो आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि रानी गाइदिन्ल्यू संग्रहालय की जो है स्थापना कहाँ पे की जा रही है, तो आप लोग सोचेंगे कि रानी गाइदिन्ल्यू नागालैंड से थी तो वहाँ पे, लेकिन नहीं, ये किया जा रहा है मणिपुर में, ठीक है ना। अब्दुल्ला हमदोक फिर से सूडान के पीएम बनाए गए। तो अब्दुल्ला हमदोक सूडान के पीएम बनाए गए, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी इस बार किसने जीती? तो इस बार जीती है तमिलनाडु ने। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी आपका किसने जीती है? आपके तमिलनाडु ने जीती है। बान की मून ने अपनी आत्मकथा resolved uniting nation in a divided world का विमोचन किया। तो बान की मून क्या थे? आपके यूएनओ के पहले महासचिव रह चुके हैं, ठीक है ना, पहले महासचिव रह चुके हैं बान की मून। तो अभी वर्तमान में कौन है, अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बताइए, अगर यहाँ तक आप वीडियो देख रहे हो तो, ठीक है। तो बान की मून जो है ये पहले यूएनओ के अध्यक्ष थे, इनकी पुस्तक है resolved uniting nation in a divided world. Next आपका पॉइंट है भारतीय मूल के अमेरिकी अर्थशास्त्री जिनको जो है अभी नोबेल पुरस्कार मिला था, क्या नाम था इनका? अभिजीत बनर्जी, ठीक है, इन्होंने अभी नोबेल पुरस्कार जीता था, ठीक है, अभी मतलब इस वर्ष नहीं, इसके पहले जो है जीता था। Cooking to save your life नामक एक नई किताब लिखी है, इनकी पुस्तक है आपकी अभिजीत बनर्जी की cooking to save your life. तो ये पुस्तक से आपकी important हो जाती हैं, जो ये आपके महत्वपूर्ण लोग होते हैं इनकी, तो याद रखिएगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने थीम आधारित भारत गौरव ट्रेनों को लॉन्च करने की घोषणा की है। तो थीम पर, किसी न किसी थीम पर आधारित जो है जो ट्रेनें होंगी उसको क्या नाम दिया गया है? भारत गौरव ट्रेन, ठीक है ना। तो भारत गौरव ट्रेन थीम आधारित ट्रेन है। ये रेल मंत्री हैं आपके अश्विनी वैष्णव, इन्होंने घोषणा की है कि ये ट्रेनें लॉन्च की जाएंगी। इंदौर के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके अब ट्राइबल आइकॉन यानी कि आपके जनजातियों के आइकॉन थे जिनका नाम क्या था, तांत्या भील, इनके नाम पर रखा गया है। ओके, नीति आयोग ने भी लॉन्च किया एसडीजी शहरी सूचकांक और डैशबोर्ड। एसडीजी का मतलब हो गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, यानी कि सतत विकास लक्ष्य का शहरी सूचकांक में जो है नीति आयोग ने जो जारी की है, इसमें पहले स्थान पे कौन है तो वो है आपका शिमला। शिमला आपका हिमाचल प्रदेश का जो है शहर है, ठीक है ना। अगला देखिए, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह। तो ये आप मंत्री जो हैं ये भी याद रखेंगे, कभी-कभी मंत्री पूछ लिए जाते हैं कि ये कौन से मंत्री हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री, तो उनका नाम है जितेंद्र सिंह। इन्होंने C S I R जिज्ञासा प्रोग्राम के तहत जो है भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब लॉन्च की है। तो याद रखना कि C I S R जिज्ञासा प्रोग्राम के तहत भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब लॉन्च की गई है जितेंद्र सिंह के द्वारा। भारत, मालदीव और श्रीलंका ने द्वि द्विवार्षिक त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती, कहाँ पे इसका आयोजन किया गया? मालदीव में इसको आयोजित किया गया। कौन-कौन इसमें शामिल है दोस्ती युद्ध अभ्यास में? भारत, मालदीव और श्रीलंका, ठीक है ना। तो तीनों आसपास के देश हैं, ये तीनों जो है दोस्ती नाम का एक त्रिपक्षीय युद्ध अभ्यास करते हैं। पीएम मोदी ने यूपी के जेवर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की आधारशिला रखी। तो आप सबको पता है कि नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ बन रहा है? जेवर में, ठीक है। यह उत्तर प्रदेश का पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। तो आपका ये पांचवा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। उत्तर प्रदेश अब भारत में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों वाला राज्य बन गया है। तो अब भारत में सबसे अधिक हवाई अड्डे कहाँ पे हैं? तो वो हैं आपके उत्तर प्रदेश में, ठीक है। सबा शेख सबा अल खालिद अल सबा, ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। तो ये प्रधानमंत्री जो नए नियुक्त होते हैं, कभी-कभी ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है, अधिकतर जापान वाला पूछने की उम्मीद होती है। तो फुमियो किशिदा आप नाम याद अब तक आपको याद होगा। शेख सबा अल खालिद अल सबा ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं, ठीक है। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई के वे विशेष निदेशक थे जिनका नाम था प्रवीण सिन्हा। इनको इंटरपोल की कार्यकारी समिति में एशिया का एक प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। तो ये आपके सीबीआई के निदेशक थे प्रवीण सिन्हा। इनको इंटरपोल यानी कि इंटरपोल क्या है, ये पूरे विश्व लेवल की पुलिस है, ठीक है। पुलिस ऑर्गेनाइजेशन पूरे वर्ल्ड लेवल का है, जिसमें सारे दे, देशों के लोग है लोग इसमें जो है काम करते हैं, पूरे वर्ल्ड लेवल की पुलिस है ये। इसका कार्यकारी समिति, इसके कार्यकारी समिति में एशिया का जो प्रतिनिधि है वो चुना गया है आपके प्रवीण सिन्हा को। सैंतीसवां भारत इंडोनेशिया कोरपैट अभ्यास हिंद महासागर में आयोजित किया गया। ये याद रखना आप लोग कि देखिए अभी आपने कोरपैट देखा था किसका, भारत और थाईलैंड के बीच में, अब यहाँ पे भारत और इंडोनेशिया के बीच में आयोजित किया गया। तो इसी तरह से ये कोरपैट जो है आपके आसपास के देशों के साथ आयोजित किए जाते रहते हैं, ठीक है। तो कोरपैट अधिकतर exam में आपसे नहीं पूछता है, आपसे दोस्ती वाला पूछ सकता है जिसमें भारत, श्रीलंका और मालदीव शामिल है।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, जो कि अभी आप देख रहे हैं कि लोगों, गरीबों को जो है गांव में जो है अन्न दिए जा रहे हैं, तो उसका जो है अब बढ़ा के कब तक कर दिया गया, पहले दिसंबर 2000 november 2021 तक था, अब दिसंबर से जो है मार्च तक के लिए इसको बढ़ा दिया गया, तो अब ये मार्च 2022 तक ये अन्न दिया जाएगा। ठीक है, अगले चार महीनों के लिए बढ़ाया गया है। ठीक, मध्य प्रदेश राज्य द्वारा भारत की पहली साइबर तहसील बनाई जाएगी। तो याद रखना कि भारत की पहली साइबर तहसील किस राज्य के द्वारा बनाने की घोषणा की गई है, तो वो की गई है मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा। भारतीय नौसेना ने मुंबई के नेवल डॉकयार्ड में स्वदेश निर्मित स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी, जिसका नाम क्या है, वेला, तो क्या ठीक है ना, तो स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी पहले भी जो है आपकी कौन कौन सी आ गई थी, कलवरी आई थी, खंडेरी आई थी और करंज। ठीक है, ये तीन आ चुकी हैं। अब तीसरे के बाद ये चौथा जो है नाम क्या है इसका, वेला। ठीक है ना, वेला को जो है कमीशन किया गया है कहाँ से, मुंबई से। ये भी याद रखना कि अभी आपने देखा कुछ देर पहले आईएनएस विशाखापत्तनम, वो भी आपके नेवल डॉकयार्ड मुंबई से शामिल की गई थी। ठीक है ना, तो ये आपका आईएनएस प्रोजेक्ट वेला जो है, ये एक प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत ये सब बन रही हैं। जो कलवरी, खंडेरी, करंज और वेला ये सब बनी है, ये किस प्रोजेक्ट के अंदर बनी है, तो ये प्रोजेक्ट 75 के अंदर बनी है। ये चौथी आपका आ, क्या है, स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। ओके, थल सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे, जिनका शार्ट में नाम आपने लिखा है कि एम एम नरवणे, इन्होंने जैसलमेर में आयोजित होने वाली सैन्य अभ्यास दक्षिण शक्ति का अवलोकन किया। तो दक्षिण शक्ति कौन-कौन अभ्यास कर रहा है, इसमें आपके थल सेना और वायु सेना शामिल हैं। और ये अभ्यास कहाँ हो रहा है, जैसलमेर राजस्थान में हो रहा है। ठीक है, दक्षिण शक्ति अभ्यास भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना के बीच में ही हो रहा है। हु यानी कि डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट जो कि आपका B point one point one five two nine है, इसको ओमाइक्रोन के रूप में वर्गीकृत किया है। तो ओमाइक्रोन का जो कोड नेम है, कोड नेम ओमाइक्रोन है, ये आपका वेरिएंट कौन सा है, B one point one five two nine. Okay, fail Petr Fiala check गणराज्य के नए प्रधानमंत्री बने हैं। तो इतना important नहीं है, फिर भी जो है अब नए प्रधानमंत्री बने हैं तो आप जान लीजिए, पेत्र फियाला इनका नाम है। तीन दिवसीय शिलोंग चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ पे मनाया गया, तो ये मनाया गया मेघालय में। तो आपसे पूछ लिया जाता है कि चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, exam में पहले आ भी चुका है ये क्वेश्चन, तो ये जो है मेघालय में मनाया जाता है। हर्षवंती बिष्ट भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई हैं। ये पहली महिला अध्यक्ष हैं, इसलिए हो सकता है important हो जाए। हर्षवंती बिष्ट इनका नाम है, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष चुनी गई हैं। मानदंडों का पालन नहीं करने पर आरबीआई ने एसबीआई पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो एसबीआई पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन अभी हाल ही के कोई exam होगा तो उसमें पूछ लिया जाएगा कि हाल ही में आरबीआई ने एसबीआई पर कितने रुपए का जुर्माना लगाया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नीति आयोग का पहला बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ये नीति आयोग ने जारी किया है बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ठीक है। इस सूचकांक में बिहार को सबसे गरीब राज्य बनाया गया है, यानी कि सबसे गरीब राज्य बनाया नहीं गया है, सबसे गरीब राज्य बिहार है। लगभग इक्यावन परसेंट की जनसंख्या वहाँ पे गरीब है। झारखंड जो है इसमें दूसरे नंबर पे है और उत्तर प्रदेश भी आप याद रखें ना कि उत्तर प्रदेश में सैंतीस दशमलव सात नौ प्रतिशत की गरीबी है, तो इसके साथ ये तीसरे नंबर पे है, गरीबी के मामले में तीसरे नंबर पे है, ठीक है। और केरल जो है ये क्या है, ये सबसे कम गरीब राज्य है। कौन? केरल, ठीक है। केरल सबसे कम गरीब राज्य है और केरल का एक जिला है कोट्टायम, कोट्टायम एक जिला है जहाँ पर जो है शून्य गरीबी दर्ज की गई है, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पे जीरो जीरो गरीबी है, कोई कोई भी गरीब नहीं है इस जिले में। किस जिले में? कोट्टायम जिले में, केरल के। ओके, नेक्स्ट आपका है स्काई रूट एरोस्पेस ने भारत के पहले निजी तौर पर विकसित क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन, तो ये आपका निजी यानी कि प्राइवेट तरीके से इसको विकसित किया गया है। क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन जो है पहली बार जो आपका निजी तौर पे बनाया गया है, इसका नाम रखा गया है Dhawan, Dhawan first, okay sorry, इसका धवन फर्स्ट नाम रखा गया है। और ये स्काई रूट एरोस्पेस भारत की एक प्राइवेट कंपनी है एरोस्पेस से संबंधित क्षेत्र में। जनरल एम एम नरवणे यानी कि मनोज मुकुंद नरवणे ने Bangladesh liberation at the rate fifty years, at fifty years Vijay with synergy India Pakistan युद्ध 1971 पुस्तक का विमोचन किया। तो ये आपके भारत के जो है सेना प्रमुख हैं एम एम नरवणे, ठीक है, मनोज मुकुंद नरवणे, इन्हीं की पुस्तक है, तो ये important बन जाती है, तो याद रखना आप इसको जरूर। Bangladesh liberation at fifty years, okay. भारतीय रेलवे मणिपुर में दुनिया का सबसे ऊंचा घाट रेलवे पुल का निर्माण कर रहा है। तो दुनिया का सबसे ऊंचा घाट रेलवे पुल कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो वो बनाया जा रहा है मणिपुर में। कौन बना रहा है? तो ये बना रहा है भारतीय रेलवे, ओके। अगला है आपका यूएई के अहमद नासर अल रईसी अगले चार साल के कार्यकाल के लिए इंटरपोल के अध्यक्ष चुने गए हैं। आप देखिए यहाँ पे दूसरा हो, दूसरा क्वेश्चन है इंटरपोल से संबंधित। इंटरपोल का अध्यक्ष की बात हो रही तो इंटरपोल के अध्यक्ष चुने गए हैं अहमद नासर अल रईसी। अभी प्रवीण सिन्हा अपने ऊपर पढ़ा, तो प्रवीण सिन्हा जो है क्या थे? तो एशिया के जो है आपके उसकी कार्यकारी, इंटरपोल की कार्यकारी समिति में एशिया के लिए जो अध्यक्ष चुना गया है, ठीक है, वो कौन है? वो प्रवीण सिन्हा है। लेकिन पूरे विश्व का जो आपका इंटरपोल है उसके लिए जो अध्यक्ष हैं वो कौन बनाए गए हैं? अहमद नासर अल रईसी, ठीक है। इंटरपोल का गठन कब हुआ? 1923 में। इंटरपोल का मुख्यालय आपसे पूछ लेता है तो ये आपका लियों फ्रांस में स्थित है, ठीक है ना। दक्षिण कोरिया में 2025 तक दुनिया का पहला तैरता शहर बनाया जाएगा। तो दुनिया का पहला तैरता शहर जो है कहाँ पे बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा आपके दक्षिण कोरिया में।
ओके, प्रयाग अग्रवाल को ट्विटर का सीईओ नियुक्त किया गया है। तो ट्विटर का ट्विटर का नया सीईओ आप सबको पता होगा किसको बना दिया गया है, तो प्रयाग पराग अग्रवाल को बना दिया गया है। vivek जौहरी को आपके सीबीआईसी यानी कि आपका केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड का नया अध्यक्ष बनाया गया है। vivek जौहरी को ये इतना important नहीं है, लेकिन पराग पराग अग्रवाल बहुत important है। ओके, अगला आपका है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव। इसमें पूछ लिया जाता है कि इस वर्ष का भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ पे आयोजित किया गया है। ठीक है, तो ये किया गया है आपके पणजी गोवा में। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ पे आयोजित किया गया है? गोवा में। ठीक है, ये केवल आयोजन इससे संबंधित क्वेश्चन आते हैं, आप लोग याद रखना। भारत का बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, आप सब जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो आपका इफ्फी है ये हर वर्ष कहाँ पे? गोवा में ही आयोजित किया जाता है। ठीक है, तो गोवा में ये संपन्न हो गया। और इसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखना है कि फिल्म शूटिंग के लिए सबसे अनुकूल राज्य किसको बनाया गया, तो वो बनाया गया उत्तर प्रदेश को। ओके, फिल्म शूटिंग के लिए सबसे अनुकूल राज्य उत्तर प्रदेश को बताया गया है इसमें। और सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन पिकाक अवार्ड किसको मिला है, तो ये एक जापानी फिल्म थी रिंग वांडरिंग, इसका जो है जापानी नाम क्या था? मसाकाजू कानियको। ठीक है ना, तो ये जापानी फिल्म थी रिंग वांडरिंग, इसको जो है गोल्डन पिकाक अवार्ड दिया गया है। और Indian film personality of the year किसको दिया गया है, तो ये दिया गया प्रसून जोशी को। तो आपके इफ्फी जो आपका अभी हाल ही में गोवा में संपन्न हुआ है, ठीक है, november महीने में, इसमें Indian personality of the year Prasoon Joshi हैं। और शूटिंग के लिए सबसे अनुकूल राज्य उत्तर प्रदेश है। और आपकी गोल्डन पिकाक अवार्ड दी गई जापानी फिल्म है रिंग वांडरिंग को। ठीक है, छठा ब्रिक्स फिल्म महोत्सव पुरस्कार, तो ब्रिक्स का फिल्म महोत्सव पुरस्कार ब्रिक्स देशों के संबंधित है। ठीक है, ब्रिक्स में आपके जितने देश हैं ये सभी सभी के फिल्म पुरस्कार उसके लिए है ये। भारतीय अभिनेता धनुष को असुरन में उनकी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। तो असुरन जो है, असुरन के लिए, असुरन एक मूवी है जिसमें अभी धनुष को जो है इसी फिल्म के लिए क्या दिया गया, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार आपके ब्रिक्स फिल्म महोत्सव में दिया गया है। भारत की स्क्वैश स्टार, भारत के स्क्वैश स्टार जिनका नाम क्या है, सौरभ घोषाल। तो सौरभ घोषाल ने क्या किया, मलेशियाई ओपन चैंपियनशिप में इन्होंने जीत हासिल की है और ये पहले भारतीय स्क्वैश खिलाड़ी बन गए हैं जो कि मलेशियाई ओपन चैंपियनशिप जीती हो। ठीक है ना, पहली बार किसी भारतीय ने मलेशियाई ओपन चैंपियनशिप जीती है। और ये क्या है सौरभ घोषाल, तो ये भारत के स्क्वैश खिलाड़ी हैं, स्क्वैश खिलाड़ी। ठीक है ना, स्क्वैश अगर आप लोगों को नहीं पता हो तो स्क्वैश आप लोग क्या करेंगे, इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे कि स्क्वैश होता क्या है, कौन सा खेल होता है ये। जम्मू और कश्मीर ने जो है अभी अबरहल अहरबल महोत्सव का जो है आयोजन किया है। याद रखना, अहरबल महोत्सव अभी आयोजित किया गया, तो ये पूछ लेता है, कोई महोत्सव रहता है तो पूछ लेता है कि किस राज्य में आयोजित किया गया, तो अहरबल महोत्सव ये आपके जम्मू कश्मीर राज्य में आयोजित किया गया, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अहरबल जलप्रपात है। ओके, तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है और किस नदी पर है, अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बताइएगा कि भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस नदी पर है। ओके, तो इसके साथ जो है हमारा ये important सारे सब खत्म होते हैं। उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप क्या करेंगे, वीडियोज़ को आप शेयर करेंगे, वीडियो आप लाइक करेंगे। वीडियो आप लोग पूरा देखते होंगे नहीं, लेकिन आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।